या देवी सर्वभूदेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा हमारी चेतना के अंदर सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण इन तीनों प्रकार के गुण व्याप्त हैं प्रिकति के साथ इसी चेतना के उत्सों को नौरात्री कहते हैं इन नौ दिनों में पहले तीन दिन तमो गुणी प्रिकति की आराधना करते हैं इसके बाद तीन दिन रजो गुणी और बाद में तीन दिन सतो गुणी प्रवत्ति की आराधना का महत्तो है दुर्गा लक्षमी और सरस्वती इन तीनों ही रूपों में देवी मा की आराधना की जाती है देवी मा सर्वत्र व्याप्त हैं समस्त जीवजन्तूं में चेतना के रूप में इस्थित विद्धमान है या देवी सर्वभूदेशु चेतनेत भी दियते नौरात्र पूजन के चोथे दिन कूश्मान्डा देवी की उपासना की जाती है इस दिन साधक का मन अनाहत चक्र में अवस्थित होता है अता इस दिन उसे अतिंत पवित्र और अचन्चल मन से कूश्मान्डा देवी के स्वरूप को ध्यान में रखकर पूजा उपासना के का जब स्रेश्ट्री का अस्चितु नहीं था तब इन्ही देवी ने ब्रम्भांड की रचना की थी अता यही स्रेश्ट्री की आदी स्वरूपा आदी शक्ति हैं। वस्तुओं और प्राणियों में अवस्तित तेज इन्ही की जाया है। रोग शोक मिट जाते हैं। इनकी भक्ति से आयू, यश, बल और आरोग की व्रद्धी होती है। मा कुश्मांडा अत्यन्द सेवा और भक्ति से प्रसन होने वाली हैं। यदि मनुष सच्चे हिर्दे से इनका शानागत बन जाए, तो फिर उसे अत्यन्द सुगमता से परमपद की प्राप्ति हो सकती है। विदि विधान से मा की भक्ति पत पर कुछी कदम आगे बढ़ने पर भक्त साधक को उनकी कृपा का सूश्म अनुभो होने लगता है। ये दुख, स्वरूप, संसार उसके लिए अत्यन्द सुखद और सुगम बन जाता है। मा की उपासना मनुष्ट को सहज भाव से भाव सागर से पार उतारने के लिए अत्यदिक सुगम और शेसकर मार्ग है। मा कुश्मान्दा की उपासना मनुष्ट को आधियों, व्याधियों से सर्वता विमुक्त करके उसे सुख, सम्रिद्ध और उन्नती की ओर ले जाने वाली है। अपनी लोकिक, पार लोकिक, उन्नती चाहने वालों को देवी मा के सुरूप की उपासना सदयो करनी चाहिए। चतुर्थी के दिन मा कुश्मान्दा की आराधना की जाती है। इनकी उपासना से सिद्धियों में निधियों को प्राप्त कर, समस्त रोक शोक तूर करके आयु यश में व्रद्धी करने की शमदा है। या देवी सर्वभूतेश। मा कुश्मान्दा रूपेंड संस्थिता नमस्तस से नमस्तस से नमस्तस से नमो नमहा। हे मा सर्वत्र विराजमान और कुश्मान्दा के रूप में प्रसिद अम्बे आपको मेरा बार बार प्रणाम है। बैए आपको बारम बार नमन करता हूँ हे मा, मुझे सब पापों से मुक्ति प्रदान करें अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के पांचमे स्वरूब इसकंद माता के बारे में यदि आपने हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरूद है कि सस्प्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद देवी मा के किरपा पर सदेव भनी रहे जै मादूर के